मैं अपने आप से कुछ नहीं कर सकता जैसा सुनता हूँ अदालत करता हूँ और मेरी अदालत रास्त है क्योंकि मैं अपनी मर्दी नहीं बल्कि अपने भेजने वाले की मर्दी चाहता हूँ अगर मैं खुद अपनी गवाही दू तो मेरी गवाही सच्ची नहीं है एक और है जो मेरी गवाही देता है और मैं जानता हूँ मेरी गवाही जो देता है सच्ची है तुमने यहन्ना के पास पयाम भेजा और उसने सच्चाई की गवाही दी है लेकिन मैं अपनी निजबत इन्सान की गवाही मनजूर नहीं करता तो भी मैं ये बातें इसलिए कहता हूँ कि तुम नजात पाओ वो जलता और चुमकता हुआ चिराख था और तुमको कुछ और अरसे तक उसकी रोशनी में खुछ रहना मनजूर हुआ लेकिन मेरे पास जो गवाही है वो युहना की गवाही से बड़ी है क्योंकि जो काम बाप ने मुझे पूरे करने को दिये यानि यही काम जो मैं करता हूँ वो मेरे गवा हैं कि मेरे बाप ने ही मुझे भेजा है और बाप जिसने मुझे भेजा है उसी ने मेरी गवाही दी है तुमने ना कभी उसकी आवास सुनी और ना उसकी सूरत देखी और उसके कलाम को अपने दिलों में कायम नहीं रखते तुम किताबे मुकदस में ढूंटे हो क्योंके समझते हो कि यह उसमें हमेशा की जिन्दगी तुमें मिलती है और यह वो है जो मेरी गवाई देती है फिर भी तुम जिन्दगी पाने के लिए मेरे पास आना नहीं चाहते है मैं आदमियों की इocalyptic नहीं चाहता लेकिन मैं तुम को जानता हूं के तुम में खुदा के महबत नहीं है मैं अपने बाप के नाम से आया हूं और तुम मुझे अकुबूल नहीं करते अगर कोई और अपने ही नाम से आये तो उसे कुबूल कर लोगे तुम जो एक दूसरे से इज़त चाहते हो और वो इज़त जो खुदाए वाहिद की तरफ से होती है नहीं चाहते क्यों कर इमान ला सकते हो ये ना समझो कि मैं बाप से तुम्हारी शिकायत करूँगा क्योंकि अगर तुम मुशा के यकीन करते हो तुम मेरा यकीन करते है इसलिए उसने मेरे हक में लिखла है लेकिन जब तुम के नविष्टों का यकीन नहीं करते तो मेरी बातों के क्यों कर यकीन करोगे